Welcome to my channel Manjhi veterinary में आपका स्वागत है। अभी तक हम अपने चैनल पर पशु पक्षी संबंधित जानकारी, उसके दवा के बारे में जानकारी दिया, कभी-कभी अच्छे पशु का वीडियो भी डाला। आज हम अपने चैनल पर एक एकदम नई जानकारी देने जा रहे हैं। ऐसी जानकारी सभी देते हैं, लेकिन इस तरीके से कोई नहीं देता है, न दिया होगा, आप चैनल पे नहीं पाएंगे। तो चलिए चलते हैं। गाय, भैंस, भे-, भेड़, बकरी, सुअर, किस पशु को पालना ज़्यादा उचित होता है, किसमें आमदनी ज़्यादा है। वैसे तो लोग शौक बस गाय भैंस को ज़्यादा पालते हैं, लेकिन आमदनी कितनी होती है आपको पता है? आप एक भैंस ले लीजिए, आप एक भैंस ले लीजिए। भैंस अगर बच्चा है, क्या बच्चा है, तो उसको प्रेग्नेंट होने में, प्रेग्नेंट होने में तीन साल लगेंगे। कितने? तीन साल एक एवरेज है। कभी-कभी साढ़े तीन चार भी हो सकता है, या तीन से एक दो महीना कम हो सकता है, इससे ज़्यादा कम नहीं होता है। तो कुल मिलाकर पहला बच्चा चार साल पे मिलेगा, उसके बाद आप दूध पाएंगे। इसके पहले आप कितना खर्चा कर देंगे ये तो आपके ऊपर है। और अगर आप एक बकरी पालते हैं, बकरी इतना बड़ा है तो पहला बच्चा कितने दिन में देगा? बारह चौदह महीने, बहुत ज़्यादा पंद्रह महीने में पहला बच्चा दे देगा। और जब दोबारा वही बकरी हर छः महीने पर एक बार बच्चा देती रहेगी। पहली बार एक बच्चा देगी, उसके बाद दो बच्चे, तीन बच्चे देती हैं। और अब आपको हम खर्चा बता दें, एक भैंस पे जितना खर्चा करेंगे, एक भैंस पे जितना खर्चा करेंगे उतने में आप की चालीस बकरियां उसी खर्चे में खाएंगी। तो आमदनी किस में ज़्यादा हुआ? लेकिन सब लोग इसको गंदगी मानते हैं, लेकिन कुछ लोग फार्म के रूप में अच्छी आमदनी कमा रहे हैं। यह मेरा दावा है, अगर एक भैंस पाल के आप दस हज़ार कमाएंगे, चार साल बाद आपका वह पचास हज़ार एक लाख का तैयार होगी।
तो अगर जितना खानगी आप भैंस को दे रहे हैं उतने ही खर्चा में अगर आप 10-20 बकरी पाल लीजिए तो आप जहां पचास हज़ार कमाएंगे वहां आप 5 लाख कमाएंगे। फिलहाल इस वीडियो में आज इतना ही। अगर आप कमेंट करिए, आप कमेंट करेंगे तो हम बताएंगे कि ज़रूर बताएंगे कि एक भैंस के ऊपर कितना खर्चा आता है एक दिन में, एक बकरी के ऊपर कितना खर्चा आता है। और अगर आप किसी अन्य पशु की जानकारी, पशुपालन की जानकारी लेना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बताइए, हम जहां तक कोशिश करेंगे उसके बारे में आपको जानकारी अच्छी तरीके से देंगे। तो चलिए चलते हैं, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आशा करते हैं कि आप लोग बकरी पालन पे अवश्य।